नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel AVPS classes पे। दोस्तों, कॉलेजों की परीक्षाओं को लेकर इस वक्त ही दोस्तों बहुत बड़ी गुड न्यूज़ निकल के आ रही है। जैसा कि दोस्तों आप लोगों ने थंबनेल को रीड कर लिया होगा कि कॉलेज की परीक्षाओं पर महा खुशखबरी। जी हाँ दोस्तों, आपके परीक्षाओं को लेकर एक गुड न्यूज़ आप लोग के बीच शेयर करने वाले हैं, तो आप लोग वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, पूरी अपडेट आपको दिखाने वाले हैं। आप बिल्कुल वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो आपको पूरी अपडेट नहीं मिल पाएगी। तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को जरूर कंटिन्यू लास्ट तक देखिएगा। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि आपको यूनिवर्सिटी प्रमोशन या फिर आपकी डेट शीट आए, एग्जाम डेट शीट आए तो अपने इस चैनल से आपको हर पल पल की अपडेट आपको यूनिवर्सिटी कॉलेज की परीक्षाओं से मिलती रहे। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए आपका टाइम न वेस्ट कर सीधे टॉपिक चलते हैं, पूरी अपडेट आपको बता देते हैं।
चलते हैं। तो अगर आप अपनी यूनिवर्सिटी की परीक्षाओं जुड़ी अधिक जानकारी चाहते हैं तो यहाँ पर आपको गूगल क्रोम में ओपन करना है R K L dot in, ठीक है। इस पर आप सर्च करेंगे तो आपके सामने ऐसा नया इंटरफेस आएगा, तो इस वेबसाइट पे आपको क्लिक कर देना। कि मैं यहाँ पर आपको एग्जाम्पल तौर पर दिखा रहा हूँ राजस्थान यूनिवर्सिटी के, ठीक है। यहाँ पर राजस्थान यूनिवर्सिटी आप डालेंगे तो सर्च करेंगे तो आपके सामने राजस्थान यूनिवर्सिटी की परीक्षाओं जुड़ी पूरी जानकारी आपको इस पर मिल जाएगी कि आपकी परीक्षाएं BA B S C कब से स्टार्ट हो रही है, क्या अभी लेटेस्ट अपडेट है आपकी परीक्षाओं से जुड़ी या फिर आपकी यूनिवर्सिटी, तो पूरी अपडेट आपको इस मिल जाएगी। तो आप अपने यूनिवर्सिटी का नाम यहाँ पर आप सर्च करके अपनी जो भी आप ऑफिशियल अपडेट या फिर आपकी परीक्षाएं कब से स्टार्ट होंगी तो ये आप R K L dot in पर पा सकते हैं। बहुत ही सिंपल है। अगर आपको डायरेक्ट लिंक चाहिए तो लिंक।
दोस्तों यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, आपके सामने यहाँ पर न्यूज़ कटिंग फ्लैश होगी। इस न्यूज़ में यहाँ पर बताया गया है कि आपके विश्वविद्यालय यानी कि दोस्तों कोरोना महामारी के कारण उच्च शिक्षा का पहले से बुरा हाल था और अब कोरोना की जो दूसरी वेव है यानी कि दूसरी लहर है, इससे स्थिति जो है बहुत ख़राब हो गई है। हालात ये है कि उच्च शिक्षा वेंटिलेटर पर आ गई है। अगर 15 मई तक हालात नहीं सुधरे तो परीक्षा और रिजल्ट से लेकर एडमिशन प्रक्रिया बहुत लेट हो जाएगी और ऐसे में विश्वविद्यालय की परीक्षाएं रद्द करके प्रमोशन के अलावा कोई विकल्प नहीं बचेगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि जो आपके लिए बहुत बड़ी अपडेट है कि जो वैज्ञानिक हैं या फिर जितने भी साइंटिस्ट हैं उन्होंने एक अंदाज़ा लगा रहे हैं कि 15 से 20 मई तक जो कोरोना है उस जो सेकंड वेव आई है वो पीक पे रहेगा, यानी कि दोस्तों बहुत प्रचंड में रहेगा, यानी कि डेली 6 लाख या 5 लाख के केसेस आते रहेंगे। तो इसके मतलब आप समझ सकते हैं कि बहुत भयावह स्थिति 15 से 20 मई तक कोरोना की पूरी प्रचंड यहाँ पर वेव रहेगी, लहर रहेगी। तो यहाँ पर आपको बता दें कि प्रमोशन आपको मिल सकता है और आपकी हो सकता है प्रमोशन अगर ना मिले लेकिन आपकी ऑनलाइन परीक्षाएं भी कराई जा सकती हैं। बहरहाल दोस्तों ऑनलाइन परीक्षाएं कराना एक बहुत मुश्किल है। तो सीधी सीधी यहाँ पर आपको बताएं कि आप प्रमोट हो सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, फर्स्ट और सेकंड ईयर की परीक्षाएं आपकी नहीं होंगी, आप डायरेक्ट प्रमोशन मिल सकता है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे इस न्यूज़ कटिंग के माध्यम से बताया जा रहा है 15 मई तक हालात नहीं सुधरे तो फिर परीक्षा और रिजल्ट को लेकर एडमिशन प्रक्रिया बहुत लेट हो जाएगी। तो यहाँ पर ऐसे में विश्वविद्यालय की परीक्षाएं प्रोन्नत करने के अलावा कोई विकल्प नहीं बचेगा। जाहिर सी बात है दोस्तों कि इतना अगर डेट निकल गया है तो आप लोगों के फिर परीक्षाएं होंगी, फिर रिजल्ट आएगा, काफ़ी सिस्टम चेंज हो जाएगा। तो इसी ध्यान रखते हुए आप लोग प्रमोट हो सकते हैं, आप लोग बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिएगा।
और आप लोग प्लीज़ घर से बाहर ना निकले क्योंकि कोरोना की बहुत जो सेकेंड वेव है बहुत ही तेज़ी से फैल रही है। आगे यहाँ पर आपको बता दें कि स्पेशली जो ये अपडेट निकल के आ रही है दोस्तों सी सी एस यू स्टूडेंट्स के लिए, यानी कि दोस्तों चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय के छात्रों के लिए है। उन्होंने लिखा है कि आगे कि कैंपस कॉलेजों में सेमेस्टर की तीस फीसदी परीक्षाएं स्थगित हो चुकी हैं और वार्षिक की मुख्य और प्राइवेट परीक्षाएं भी स्थगित हो गई हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि 10 अप्रैल से लेकर ये परीक्षाएं 20 जून तक होनी थी और 15 मई तक शासन सभी परीक्षाएं स्थगित कर दी हैं। यानी कि दोस्तों यहाँ पर 15 मई तक आपकी कोई भी परीक्षाएं ना यूनिवर्सिटी की ना ही बोर्ड की कहीं भी परीक्षाएं आपकी 15 मई तक नहीं कराई जाएंगी। तो यहाँ पर गवर्नमेंट की तरफ से यहाँ पर आदेश भी आ चुका है कि आपकी 15 मई तक परीक्षाएं नहीं कराई जाएंगी। और आपको बता दें कि 10 अप्रैल से लेकर ये परीक्षाएँ आपकी 20 जून तक होनी थी, लेकिन 15 मई तक शासन सभी परीक्षाएँ स्थगित कर चुकी है। बहरहाल दोस्तों ऐसा देखा जाए तो 15 मई तक हालात में अगर सुधार आया तो आपकी परीक्षाएं जो हैं वो 25 मई से विश्वविद्यालय दोबारा आपकी परीक्षा स्टार्ट कर सकती हैं। ये बात हो रही है चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय की। लेकिन दोस्तों यहाँ पर यह कह पाना बहुत मुश्किल है क्योंकि इतने बड़े बड़े इंडिया के साइंटिस्ट और जितने भी यहाँ पर रिसर्च कर रहे हैं उनकी तरफ से ये दावा किया जा रहा है कि जो कोरोना की सेकंड पीक है, यानी कि जो उसकी लहर आई है सेकेंड, ये 15 से 20 मई बहुत इस टाइम पर बहुत कहर बरपा रहा होगा कोरोना पूरे इंडिया के अंदर। तो ऐसे में दोस्तों बहुत ही कम चांसेस है कि आपकी परीक्षाएं हो सकेंगी। आप लोगों को प्रमोशन बिल्कुल मिलने वाला है क्योंकि आपको बता दें कि कोरोना बिल्कुल अभी काबू में नहीं आने वाला है, क्योंकि आप देख सकते होंगे ऑक्सीजन की कमी यहाँ पर और जो भी इंजेक्शन है, वैक्सीन है, उनकी कमी है अभी, तो एकाएक यहाँ पर पूरी नहीं की जा सकती। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपकी जो हालात है सुधरने में काफ़ी समय लगेगा और ऐसे में आपकी परीक्षाएँ बहुत ही मुश्किल दिखाई दे रही हैं। बहरहाल दोस्तों ये अपडेट थी चौधरी चरण विश्वविद्यालय की। और आपको बता दें कि जितने भी अदर यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट वीडियो देख रहे हैं वो बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए। आप लोग की कोरोना पेंडेमिक में कहीं भी परीक्षाएं आपकी नहीं होंगी, क्योंकि बहुत स्टूडेंट टेंशन ले रहे हैं कि सर इतनी तेज़ी से लहर कोरोना का है और यहाँ पर परीक्षाएं ना कराई जाए। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अगर परीक्षाएं आपकी कराई जाएंगी तो आपकी परीक्षाएं ऑनलाइन मोड में होंगी, ठीक है। तो दोस्तों ये थी एक बहुत महत्वपूर्ण अपडेट आपके बीच, ये वीडियो शेयर करना बहुत ही ज़रूरी था। तो अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है वीडियो को प्लीज़ लाइक करें और आपकी क्या राय है आपकी कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। और अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है वीडियो को लाइक, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि डेली आपकी यूनिवर्सिटी परीक्षाओं से जुड़ी जो भी ऑफिशियल अपडेट आए या फिर प्रमोशन या फिर डेट शीट आए सबसे पहले अपने चैनल से आप लोग को मिलती रहे। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो दोस्तों मिलते किसी एक और नए अपडेट के साथ, अपना ख्याल रखिएगा। आप सभी ने वीडियो को देखा इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।